शरीर के लिए सांस जितना महत्व है, उस तरह इस देश के लिए बाबा साहेब भीमराव Ambedkar उतना महत्व है।
हम्म।
बाबा साहेब भीमराव Ambedkar भगवान है जिन्होंने पिछड़े दलित शोषित पीड़ित को अधिकार दिया। दूसरा भगवान हमारे आदरणीय Lalu Yadav जी है, जिन्होंने हम लोगों जैसे गरीब आदमी को विधायक बनाने का काम किया।
हम्म।
पूर्वज थे, जब वह चलते थे तो उनके पीछा में झाड़ू बांध दिया करता था, घेंट में हंडी बांध दिया करता था कि यह थूक जो है कहीं रास्ता पर नहीं फेंक दे कि वह रास्ता अछूत हो जाए।
हम्म। हम्म।
शूद्र किसको कहा जाता था? जो पिछड़ा, अत्यंत पिछड़ा के लोग थे उनको शूद्र कहा जाता था।
हम्म।
हम लोगों को तो उस समय कोई नंबरे नहीं था, कोई मायने नहीं था, हम लोग दलित थे।
हम्म। हम्म।
हाँ, विधायक बन गए, यह भी तो हमारे आदरणीय बाबू हमारे भगवान श्री लालू प्रसाद यादव का then है कि एकदम भगवान है वो मेरा।
भगवान बोल रहे हैं।
आज के मुसहर को पूछता था, के पूछता था मुसहर को? मजदूरी करता था रामवृक्ष सदा अपने गांव में मजदूरी करते थे।
क्या करते?
मैट्रिक पास करने के बाद हम लोगों का स्थिति था आगे पढ़ाई करने का।
हम्म।
क्या नाम है? हमने कहा रामवृक्ष सदा। मुसहर है, कौन जात है? तो कहे मुसहर है। कहा ठीक है, तुमको नेता बनाएंगे।
हम्म।
और उसी समय कहा वो भाषण दो, जो बोलने का था जितना हमको बोलने के लिए आता था दो लाइन बोले।
हम्म।
और उस समय से हमारे भगवान आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हमको नेता बना दिए, विधायक बना दिए। तो भगवान वो नहीं है क्या? अब सुगर पालन छोड़ के लोग बकरी पालन कर रहे हैं, गाय पालन कर रहे हैं, भैंसी पालन कर रहे हैं, बटायादार खेत कर रहे हैं, अपनी स्थिति को संभाल रहे हैं।
हम्म। हम्म। तो अभी भी कभी आपके साथ हुआ हुआ इतिहास में, चाहे अभी कि कोई बोल दिया कि जैसे कि शब्द इस्तेमाल पहले सामंतियों के द्वारा किया जाता था कि मुसहरवा अन्याय हो, चाहे मुसहर के बाल बच्चा है, चाहे ये हो, जैसे बहुत सारे अहिरा यादव को अहिरा बोला जाता था, कभी ऐसे आपके साथ हुआ?
हम्म। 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 हाँ, होते ही रहता है, होता है, हुआ भी है। देखिए, Lalu Yadav जी ने दिया मुंह में बोलने का आवाज, तो लोग ने उसको कहने लगा जंगल राज।
हम्म।
जब गरीब गुरबा लोग को उन्होंने दिया बोलने का आवाज, जो सामंती लोग थे वह उन्हें बोलने लगा जंगल राज।
हम्म।
आज जंगल राज रहता तो रामवृक्ष सदा एक मुसहर का बेटा गरीब आदमी विधायक बन जाता।
हम्म।
आज जंगल राज रहता तो एक भगवतिया देवी विधायक बन, एमपी बन जाती।
हम्म।
ऐसे ऐसे लाखों हजारों उदाहरण है, जिस गरीब को कोई पूछने वाला नहीं था, जिस गरीब को कोई देखने वाला नहीं था, वैसे वैसे जगह पर लालू जी ने जाके वहां उसको देखने के लिए खड़ा किया।
आज Ambedkar जयंती है और Ambedkar जयंती हर उस भारतीय के लिए इतना महत्वपूर्ण है जो वंचित है, जिसके साथ शोषण हुआ है, जिसके साथ भेदभाव हुआ है, और उसको उस किताब ने, संविधान ने जो है एक अच्छे मुकाम पर पहुंचाया है, उस मुकाम पर पहुंचाया है कि हर चीज़ का सम्मान उनको मिल रहा है। लेकिन आज भी कई जगह भेदभाव हो रहे हैं। हमारे साथ विधायक है राष्ट्रीय जनता दल के रामवृक्ष सदा जी, अलौली से विधायक है, राष्ट्रीय जनता दल से जुड़े हुए हैं, मुसहर समाज से ये आते हैं। विधायक जी, Ambedkar जयंती, Ambedkar साहब कितना महत्वपूर्ण है आपके जीवन में?
सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद देता हूं और देश के संविधान निर्माता बाबा साहेब भीमराव Ambedkar को श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ, सत सत नमन करता हूँ। जिस तरह से शरीर के लिए सांस जितना महत्व है, उस तरह इस देश के लिए बाबा साहेब भीमराव Ambedkar उतना महत्व है।
हम्म, हम्म,
अगर लोग सांस लेना छोड़ दे तो लोग मर जाएगा।
हम्म, हम्म,
उसी तरह से अगर यह देश में बाबा साहब का बनाया हुआ संविधान नहीं रहेगा तो कुछ लोग, जो लोग चाहते हैं कि देश हमरे अनुसार चले, वैसे लोग जो है यह देश को खत्म कर देगा।
हम्म, हम्म, रामवृक्ष सदा के लिए अंबेडकर साहब क्या महत्वपूर्ण रखते हैं? अगर किताब नहीं होती, बाबा साहब नहीं होते, तो आज रामवृक्ष सदा क्या करते रहते?
बाबा साहेब भीमराव Ambedkar मेरे लिए, मैंने कहा था इससे पहले भी इंटरव्यू में कि भगवान है। बाबा साहेब भीमराव Ambedkar भगवान है जिन्होंने पिछड़े दलित शोषित पीड़ित को अधिकार दिया। दूसरा भगवान हमारे आदरणीय Lalu Yadav जी है, जिन्होंने हम लोगों जैसे गरीब आदमी को विधायक बनाने का काम किया। तो बाबा साहेब के बारे में जो आप कहे हैं कि कितना महत्व रखता है, अगर आज बाबा साहेब भीमराव Ambedkar नहीं रहते, आज इस देश में उसका संविधान नहीं रहता, तो आज एक मुसहर का बेटा रामवृक्ष सदा विधायक नहीं बन पाता। अब इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगाइए कि बाबा साहेब को हम लोगों के जीवन में कितना महत्व है। इस चीज़ को वर्णन करना आ, क्या कहें आपको, महत्व जीवन में बहुत ढंग के होता है, लेकिन इनका दिया हुआ जो अधिकार गरीबों लोगों के लिए है, वंचित लोगों के लिए है और लोगों के लिए है, वह महत्व सबसे ज़्यादा जीवन में है, जिन्होंने जीने का अधिकार लोगों को समता का अधिकार दिया और इस देश में सभी को इन्होंने एक समान जीने का अधिकार दिया और कहा सब मनुष्य है, इसलिए सबका ज़िंदगी बराबर है, सो सबका सम्मान बराबर है, जो आपके संविधान में उन्होंने दिया।
अगर संविधान नहीं रहता तो रामवृक्ष सदा क्या करते रहते? अभी क्या काम करते रहते? मजदूरी करते, क्या करते?
अगर संविधान नहीं रहता तो आपने इससे पहले सुना होगा, हम लोग तो देखे नहीं थे। जिस समय हम लोग के पूर्वज हुआ करते थे उस समय छुआछूत माना करता था। जब हम लोगों के दलित वर्ग के लोग, हम लोगों के समाज के जो हम लोगों के पूर्वज थे, जब वह चलते थे तो उनके पीछा में झाड़ू बांध दिया करता था, घेंट में हंडी बांध दिया करता था कि यह थूक जो है कहीं रास्ता पर नहीं फेंक दे कि वह रास्ता अछूत हो जाए।
हम्म, हम्म,
इसके चलने से वह रास्ता छुआ जाता है, जिस रास्ता होके चलता है वह अछूत हो जाता है, जिनके कारण पीछा में झाड़ू बांध दिया जाता था।
हम्म।
अगर बाबा साहेब Ambedkar नहीं रहते तो आज की तारीख में हम लोगों के वही हाल होता जो हाल पीछा पीछा हो रहा था।
आज भी हरिया लटका के चलना।
आज भी वही वही हाल होता, आज भी पीछे झाड़ू बांधल रहता और घेंट में हारी बांधल रहता।
हाँ, तो आज भी हरिया बांध करके चलना।
एकदम एकदम।
यह जो स्वतंत्रता मिली है, यह जो समान बराबर का अधिकार मिला है, यह तो संविधान का देन है और संविधान बाबा साहेब के देन है।
हम्म। हम्म।
इसलिए पहला आज़ादी तो बाबा साहेब ही संविधान के तहत हम लोगों को दिए, हम ही लोग को नहीं। हम लोग अब लोग शूद्र की बात करते हैं, क्या कहता है उसमें उन लोगों का जो किताब है या हाँ नहीं, उन लोग उसमें हम नहीं जाना चाहते हैं।
ढोल गंवार शूद्र पशु नाही।
उन लोगों का जो आरएसएस का किताब है उसमें हम लोगों को शूद्र कहा गया और लोगों को शूद्र कहा गया है और बहुत ऐसे ग्रंथ है जिसमें भी शूद्र कहा गया है। तो शूद्र वर्ग, हम लोग तो उस समय दलित थे, हम लोगों का कोई मायने नहीं था।
हम्म।
शूद्र किसको कहा जाता था? जो पिछड़ा, अत्यंत पिछड़ा के लोग थे उनको शूद्र कहा जाता था।
हम्म।
हम लोगों को तो उस समय कोई नंबरे नहीं था, कोई मायने नहीं था, हम लोग दलित थे।
हम्म। हम्म।
तो शूद्र वह लोग को कहते थे, हम लोग तो शुरू से दलित हैं, आज भी दलित हैं।
हम्म।
तो शूद्र तो आ, वो हम लोग भी शूद्र के श्रेणी में आते हैं, लेकिन हम लोग तो दलित हैं।
हम्म। लेकिन अब तो आप विधायक बन गए,
हाँ, विधायक बन गए, यह भी तो हमारे आदरणीय बाबू हमारे भगवान श्री लालू प्रसाद यादव का देन है कि एकदम भगवान है वो मेरा।
भगवान बोल रहे हैं,
आज के मुसहर को पूछता था, के पूछता था मुसहर को, मजदूरी करता था रामवृक्ष सदा अपने गांव में मजदूरी करते थे।
क्या करते?
मैट्रिक पास करने के बाद हम लोगों का स्थिति था आगे पढ़ाई करने का।
हम्म।
Lalu Yadav जी गए हुए थे हम लोगों के यहाँ, उसी समय इनका भाषण चल रहा था, गए हम बहुत जोर जोर से Lalu Yadav जिंदाबाद जिंदाबाद कर रहे थे, नजर पड़ा।
हम्म।
इन्होंने हमको सिपाही सबको कहा बगल हो, उनको आने दो, हमको मंच पर बुलाए।
हम्म।
क्या नाम है? हमने कहा रामवृक्ष सदा। मुसहर हैं, कौन जात है? तो कहे मुसहर है। कहा ठीक है, तुमको नेता बनाएंगे।
हम्म।
और उसी समय कहा वो भाषण दो, जो बोलने का था, जितना हमको बोलने के लिए आता था दो लाइन बोले।
हम्म।
और उस समय से हमारे भगवान आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हमको नेता बना दिए, विधायक बना दिए। तो भगवान वो नहीं है क्या?
हम्म। उन्हीं को भगवान मानते हैं।
भगवान एकदम भगवान है, मानते ही नहीं है वह मेरा भगवान है एकदम।
हम्म।
हम तो
एक वीडियो भी आपका वायरल हुआ था कि घर मिला था, काफी आप इमोशनल हो गए थे, रोने लगे।
हाँ हाँ, इसलिए इमोशनल हो गए थे कि हम लोग कभी सोच भी नहीं सकते थे कि हम लोग इतना बढ़िया घर में रहेंगे। हम लोग गरीब परिवार से आते हैं, हम लोग झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोग हैं। आज की तारीख में भी हमको इंदिरा आवास के मकान है, उसी में रहते हैं।
हम्म।
इसीलिए लो रो रहे थे कि आज बाबू लालू प्रसाद यादव जी, बाबू तेजस्वी यादव जी नहीं रहता तो इतना बढ़िया घर देखने का मौका नहीं मिलता। इसीलिए आंख से आंसू आ गया कि आज इन्हीं का देन है, इन्हीं के बदौलत हम पटना में आए हैं और विधायक बने हैं, और बनने के बाद जो है हमको इतना अच्छा घर मिल रहा है।
रामवृक्ष सदा जी कभी सुअर उअर चढ़ाए हैं, कभी चूहा वुहा पकड़े हैं?
वो सब तो काम हम लोगों को होते रहता है, लेकिन समाज में जो हम लोगों का पहले प्रथा था, सुगर चराना, चूहा पकड़ना, आप चलिए अलौली विधानसभा आपको दिखाएंगे।
हम्म। हम्म।
अब हम लोगों के लोग भी समाज के मुख्य धारा से जुड़ रहे हैं, हम हम लोगों के लोग भी समाज के मुख्य धारा से जुड़ रहे हैं।
हम्म।
और अब सुगर पालन छोड़ के लोग बकरी पालन कर रहे हैं, गाय पालन कर रहे हैं, भैंसी पालन कर रहे हैं, बटायादार खेत कर रहे हैं, अपनी स्थिति को संभाल रहे हैं।
हम्म। तो अभी भी कभी आपके साथ हुआ हुआ इतिहास में, चाहे अभी कि कोई बोल दिया कि जैसे कि शब्द इस्तेमाल पहले सामंतियों के द्वारा किया जाता था कि मुसहरवा अन्याय हो, चाहे मुसहर के बाल बच्चा है, चाहे ये हो, जैसे बहुत सारे अहिरा यादव को अहिरा बोला जाता था, कभी ऐसे आपके साथ हुआ?
हम्म। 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 हाँ, होते ही रहता है, होता है, हुआ भी है।
हम्म।
देखिए, अब लोग इस चीज को अलग वे में लेता है। गांव समाज में जब हम लोग रहते हैं तो वहाँ सब पिछड़ी जाति के लोग, दलित जाति के लोग, यही सब लोग हम लोग गांव समाज में ज़्यादातर रहते हैं। तो बोल चाल के भाषा में कोई उस ढंग से नहीं, हम लोगों के यहाँ कोई उस ढंग से नहीं, कोई अपमानित ढंग से नहीं, जो गांव का बोल चाल भाषा है उसके तहत हम लोगों को कभी कभी कह दिया करता था।
अपमान करने के लिए। हम्म। हम्म।
अपमानित करने के भी उसे नहीं कहता था कि मुसहर है, ये डोम है, ये चमार है, वो नहीं है।
हम्म।
गांव का जो बोल चाल भाषा, अब हम लोगों के यहाँ जो हम लोगों का गांव से अलग लोग है, जो अत्यंत पिछड़ा का लोग है, हम लोग बाद में बसे हुए हैं, तो वहाँ जब भी जाता है तो लोग यह नहीं कहता है खेत देखने के लिए जाते हैं, लोग कहता है मुसहरी जाते हैं, मुसहरी रही जाते हैं। ये बोल चाल का भाषा है, इसके लिए कोई खास बात नहीं है।
कभी चूहा हुआ आप पकड़े हैं या खाए हुए हो? क्योंकि Lalu Yadav कहते थे कि हम चूहा खाते थे।
चूहा हम नहीं खाए। हाँ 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 हाँ, हम आपको बोलते हैं हम चूहा खाए नहीं हैं। हम लोग जब चूहा पकड़ने वाले हो गए उसी समय माए बाप स्कूल में नाम लिखा दिया। हम लोगों के परिवार में लगभग लोग वैष्णव है, माँ बाबू और सब दादा दादी और जो है वो सब वैष्णव लोग हैं।
हम्म। शाकाहारी।
हाँ, शाका शाकाहारी तो हम नहीं हैं, लेकिन कभी कभी मीट माछ खा लेते हैं, उतना वो सब नहीं हम लोगों का ये है।
हम्म। हाँ, कभी चूहा नहीं खाया।
हाँ, नहीं।
क्योंकि Lalu Yadav बीबीसी के इंटरव्यू में कहते हैं कि हमको कोई लाज नहीं है, हम चूहा खाए हैं क्योंकि हम लोग क्या खाने पीने की उतनी व्यवस्था नहीं थी, तो चूहा खाने में हमको कोई दिक्कत नहीं।
हाँ। नहीं, वो लालू जी नहीं कहते थे, वो जीतन राम मांझी जी कहते थे।
हाँ, बीबीसी के इंटरव्यू में उन्होंने भी कहा।
हाँ हाँ, कहे होंगे, कोई बात।
हाँ।
देखिए, जब गरीबी लोग के होता है, जब भूखमरी होता है, तो वह कुछ भी खाने पर भी बस होता है।
हम्म।
कभी कभी ऐसा भूखमरी हो जाता था हम लोगों के तरफ, जब हम लोग छोटे छोटे थे तो उस समय हम लोगों के बाद बिहार में जो जंगल झाड़ हुआ करता था उसका सिर उखाड़ के खाते थे हम लोग।
हम्म।
तब सिर उखाड़ के उसको पानी में उबाल के उसको खाया जाता था गरीबी के कारण।
हम्म।
क्या करेगा लोग? तो जब लोग को भूख लगता है तो भूख मिटाने के लिए वह कुछ भी कर सकता है।
वहाँ वाला घर पे क्या क्या है रामवृक्ष सदा जी के, और यहाँ वाला घर पर क्या क्या है? यहाँ तो एसी फ्रिज सब होगा, वहाँ है कि नहीं है?
हाँ, यहाँ वहाँ कुछ नहीं है, वहाँ सिर्फ इंदिरा आवास का घर है और उसमें वो झूलता हुआ पंखा है।
करकट का। हाँ, यहाँ सारा व्यवस्था।
हाँ हाँ, ये करकट है ऊपर में जो ये आप ये चढ़ाए हुए हैं।
अच्छा, क्योंकि वहाँ का भी बहुत किस्सा है, पत्थर तोड़ने वाली भगवतिया देवी को सांसद बनाया गया, एक तरह से ये क्रांति ही था कि एगो आम महिला, मुसहर की महिला को सांसद बना दिया गया।
हम्म। हम्म
आप जैसे कई उदाहरण हैं।
हम्म।
तो कैसे बहुत लोग कहते हैं कि Lalu Yadav के ज़माने में बड़ा क्राइम था, बड़ा ये था, उन्होंने घोटालेबाजी की, उनको सजा भी मिला सीबीआई के तहत। तो कैसे इसको आप लोग डिफाइन करते हैं?
देखिए, Lalu Yadav जी ने दिया मुंह में बोलने का आवाज, तो लोग ने उसको कहने लगा जंगल राज।
हम्म।
जब गरीब गुरबा लोग को उन्होंने दिया बोलने का आवाज, जो सामंती लोग थे वह उन्हें बोलने लगा जंगल राज।
हम्म।
आज जंगल राज रहता तो रामवृक्ष सदा एक मुसहर का बेटा गरीब आदमी विधायक बन जाता।
हम्म।
आज जंगल राज रहता तो एक भगवतिया देवी विधायक बन, एमपी बन जाती।
हम्म।
ऐसे ऐसे लाखों हजारों उदाहरण है, जिस गरीब को कोई पूछने वाला नहीं था, जिस गरीब को कोई देखने वाला नहीं था, वैसे वैसे जगह पर लालू जी ने जाके वहाँ उसको देखने के लिए खड़ा किया, वहाँ उसको बनाने का काम किया, उसको समाज के मुख्य धारा से जोड़ने का काम किया, उसको सामाजिक जिंदगी जीने के लिए सिखाया। आपने देखा होगा इससे पहले जब भी आदरणीय बाबू लालू प्रसाद यादव जी जब भी जाते थे तो मुसहरी जाते थे तो लोगों को बाल काटते थे, बच्चा सबके नहा देते थे, उसको स्कूल भेजते थे, लोग को सिखाते थे कि जो हम करके तुमको दिखा रहे हैं वह करो।
हम्म। नहाते थे।
और सबसे बहुत बड़ा हथियार शिक्षा है। जिस दिन तुम्हारा बाल बच्चा शिक्षा प्राप्त कर लेगा उस दिन तुम्हें अपने अधिकार से कोई वंचित नहीं कर सकेगा। यह Lalu Yadav जी का then है। रामविलास पासवान जी कहते थे हम उस घर में दिया जलाने चले हैं जिस घर में सदियों से अंधेरा है। वह बात सटीक हमारे भगवान आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी पर बैठता है।
हम्म।
वह उस घर में, उस मुसहर के घर में दिया जलाया है जिस मुसहर के घर से आज रामवृक्ष सदा का बेटा MLA, एक गरीब का बेटा, मजदूरी करने वाला का बेटा।
हम्म।
तो लोग के बोलने से क्या होगा? आपने देखा होगा जब भी गरीब जब खाने लगता है, जब कपड़ा पहनने लगता है, जब अच्छा अच्छा बात बोलने लगता है, तो इन लोगों को पेट में दर्द होने लगता है और जिसके कारण जो है, जो उसका अगुआ होता है, जो उसका नेता होता है, उन पर तरह तरह का आरोप लगाए जाते हैं कि इनके नेते को ध्वस्त कर दो, यह लोग खुद ध्वस्त हो जाएगा। लेकिन अब वह बात नहीं रहा। हम लोगों के समाज में भी, दलित वर्ग में भी लोग पढ़ लिख लिया है। जितना न आदरणीय नेता बाबू लालू प्रसाद यादव जी गरीब लोगों को, दलित लोगों को पढ़ने के लिए उसका स्कूल भेजने का काम किया, आज सब उनके विचार में आके उनकी बातों को रख के एक से एक गरीब शिक्षा हासिल कर लिया है। वह अपने हक अधिकार को चिन्ह लिया है, उसको कहाँ जाना है, कहाँ बैठना है, किसके साथ रहना है, सारी बात वह समझ गया है। अब इन लोगों के कहने से कुछ नहीं होगा, यह लोग सिर्फ बोलेंगे करेंगे कुछ नहीं, इसलिए इन लोगों को बोलने से कुछ नहीं होगा। दलित वर्ग के लोग समझ गया है, हम लोगों के आवाज़ Lalu Yadav हैं, हम लोगों के अधिकार Lalu Yadav जी दिए हैं और तेजस्वी यादव के नेतृत्व में हम लोगों को चलना है, नया बिहार बनाना है, तभी जाके दलित और महादलित का उत्थान होगा और विकास होगा।
चलिए, तो ये कल्पना है, ये बिहार है, ये वही बिहार है जहाँ गोबरी प्रथा होती थी, ये वही बिहार है जहाँ गरीब घर की महिलाओं को, अति पिछड़ा और मुसहर की महिलाओं को ज़बरदस्ती ले जाया जाता था खेत में काम करवाने के लिए। होली में जो है रंग नहीं लगाया जाता था, राख से जो है उसके मुंह पर जो है वो पोत दिया जाता दिया जाता था। ये वही बिहार है। लेकिन नब्बे के दशक के बाद का बिहार ये है कि रामवृक्ष सदा जो कल तक मुसहर का बेटा जो कहा जाए कि मजदूरी करते थे, आज कह रहे हैं कि कभी सोचा नहीं था कि वो घर मिलेगा जिस घर में एयर कंडीशन होगा, ड्यूप्लेक्स फ्लैट होगा। आज Lalu Yadav का then है, बाबा साहब Ambedkar का then है, तेजस्वी यादव का then है कि आज हम आप हमसे इंटरव्यू ले रहे हैं, हम अपना कहानी लोगों को बता रहे हैं। तो ये वही बिहार है जहां जिस बिहार में जो है ये स्थिति होती थी कि कोई खटिया पे बैठ नहीं पाता था, आज वहाँ एक मुसहर का बेटा जो है सदन में चिल्लाता है, सदन में हुंकारता है और कहता है कि हमारे लिए Lalu Yadav एक भगवान है। फिलहाल आप Janta Junction देख रहे हैं।